रिलेशनशिप बनाने के बाद महिलाओं के दिमाग में ये सवाल ज़रूर आता है कि मेल का sperm andar chala gaya है तो कैसा फील होता है, कैसा महसूस होता है और ऐसे क्या लक्षण होते हैं जो आपको दिखाई देते हैं और मेल या पुरुष का sperm andar chala gaya है नहीं, इन पर भी हम आज बात करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, लाइक करना आप भूल जाते हैं। तो देखिए, जब भी महिला के शरीर में हस्बैंड का या फिर पुरुष का sperm andar जाता है तो कुछ लक्षण उनको तुरंत ही दिखाई दे सकते हैं और कुछ लक्षण ऐसे होते हैं कि कुछ टाइम बाद दिखाई देते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उन लक्षणों की जो महिला के शरीर में sperm जाने के बाद उनको दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। इसका सबसे पहला लक्षण होता है कि महिला के शरीर से निकलने वाला चिपचिपा सा लिक्विड यानी जो वाइट लिक्विड निकलता है वो रिलेशनशिप बनाने के बाद अगर मेल का सीमेन जो में जो हस्बैंड का वीर्य होता है वो महिला के पा-, प्राइवेट पार्ट में चला जाता है तो ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा सीमेन, अ, महिला के पा-, प्राइवेट पार्ट में चला जाता है यूट्रस के थ्रू, बल्कि उसमें से महिला के यूट्रस में जो अच्छी क्वालिटी के sperm होते हैं, जो अच्छी तादाद वाले अच्छी क्वांटिटी के sperm होते हैं, वही अंदर जाते हैं और बाकी का जो सारा लिक्विड है जिसके अंदर प्रोटीन एंजाइम होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है, वो जिसे हम वेस्ट प्रोडक्ट भी कह सकते हैं, वो सब बाहर निकल जाता है जिसकी कोई ज़रूरत नहीं होती है। और यही वह वीर्य होता है, यही वो वेस्ट प्रोडक्ट होता है जो बाहर निकल जाता है। और इसी के अलावा आपके हस्बैंड को भी पता चल जाता है कि उनका सीमेन निकल गया है या नहीं। ऐसे यहाँ में दो लक्षण होते हैं जो तुरंत बता सकते हैं कि पुरुष का sperm महिला के शरीर के अंदर गया है या फिर नहीं। अब बात करते हैं ऐसे लक्षणों के बारे में जो आपको रिलेशनशिप बनाने के कुछ दिन बाद दिखाई देते हैं। तो इनमें सबसे पहला लक्षण होता है ब्रेस्ट में हैवीनेस हो जाना। महिला की ब्रेस्ट बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती है। देखिए, जैसे ही हस्बैंड या पुरुष का sperm महिला के शरीर के अंदर जाता है तब महिला के अंडे को वो फर्टाइल कर देता है, यानी वहाँ FertilizationProcess हो जाता है। तो शरीर में हार्मोन का लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है। जब शरीर में हार्मोन का लेवल बढ़ता है, खास तौर पर प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन और एचसीजी हार्मोन, ये तीनों बहुत तेजी से बढ़ना शुरू हो जाते हैं ताकि प्रेगनेंसी को सपोर्ट किया जा सके। इसी वजह से ब्रेस्ट में हैवीनेस हो जाता है, ब्रेस्ट बहुत सेंसिटिव हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा हैवी हैवी लगना शुरू हो जाती है और ये होता है प्रेगनेंसी का पहला सिम्टम। दूस-, दूसरा लक्षण होता है कि ब्लीडिंग या फिर स्पॉटिंग होना। देखिए, जब आपका FertilizationProcess हो जाता है, FertilizationProcess में अंडा और sperm मिलता है और उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस होती है जिसे इम्प्लांटेशन कहते हैं, इस प्रक्रिया में, इस प्रोसेस में हल्की सी ब्लीडिंग या फिर हल्की सी स्पॉटिंग होती है। जैसे ही महिला का अंडा sperm से फर्टाइल होता है तो फैलोपियन ट्यूब से निकलकर एंडोमेट्रियम की लाइनिंग पर आकर चिपकने की कोशिश करता है।
उसमें उसको पाँच से छः दिन उनको लग जाते हैं। तो अगर रिलेशनशिप बनाने के बाद सात से आठ दिन बाद इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग यानी हल्की सी स्पॉटिंग या हल्की सी आपको ब्लीडिंग हो रही है तो ये लक्षण होता है कि हस्बैंड का स्पर्म महिला के प्राइवेट पार्ट के थ्रू यूट्रस तक पहुंच चुका है। और तीसरा सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट लक्षण है पेट के निचले वाले हिस्से में दर्द होना। रिलेशनशिप बनाने के सात से आठ दिन बाद अगर आपको पेट के निचले हिस्से में क्रैम्प्स भी क्रैम्प्स या फिर हल्की हल्का दर्द हो रहा है तो समझ जाइएगा कि पुरुष का स्पर्म महिला के प्राइवेट पार्ट के जरिए अंदर चला गया है। क्योंकि जब इम्प्लांटेशन होता है तो महिला के यूट्रस में अंडा जब चिपकता है, जब बेबी इम्प्लांट होता है, इस वजह से महिला को ये पेन फील होना शुरू हो जाता है। चौथा लक्षण होता है मॉर्निंग सिकनेस, यानी कि आपको बताया जाता है कि प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है। वैसी महिलाओं के शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन और एचसीजी हार्मोन बहुत ही तेजी से बढ़ता है और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ने की वजह से आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो स्लो हो जाता है। आपकी जो पाचन शक्ति होती है वो बहुत ही स्लो हो जाती है। आपको जो खाना है वो बहुत ही धीरे-धीरे डाइजेस्ट होता है। बहुत सी महिलाओं को एसिडिटी हो जाती है और कुछ महिलाओं को उल्टी या फिर मतली जैसा भी फील होता है। तो हो सकता है कि पुरुष का स्पर्म महिला के प्राइवेट पार्ट के जरिए अंदर चला गया है। तो ये कुछ लक्षण होते हैं कि आपको बताते हैं पुरुष का स्पर्म महिला के प्राइवेट पार्ट में अंदर चला गया है। तो यहाँ कुछ पॉइंट को हम जल्दी से समराइज कर लेते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़, जब हस्बैंड का स्पर्म महिला के बॉडी में जाता है तो वो तीन से चार दिन तक महिला के शरीर में रह, जिंदा रह सकता है। उन तीन से चार दिनों में अगर रिलेशनशिप बना लिए तो वो प्रेगनेंसी हो जाती है। और लेकिन इसका एक कंडीशन है, अगर आपका ओव्यूलेशन डेज वो रिलेशनशिप बनाने वाले टाइम पे आया, मान लो किसी महिला की माहवारी अट्ठाईस दिनों की है तो आपको पता है आपका ओव्यूलेशन लगभग चौदहवें या पंद्रहवें दिन हो जाता है। उस केस में अगर आपने पीरियड के दसवें दिन पर रिलेशनशिप बनाया तो आपके प्रेगनेंसी के चांसेस हाई होते हैं प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए, क्योंकि उस टाइम आपने रिलेशन बनाया है और हस्बैंड का या फिर पुरुष का स्पर्म आपके बॉडी में अवेलेबल है और आपका ओव्यूलेशन टाइम भी आसपास है, तो उस टाइम प्रेगनेंसी के चांसेस हाई होते हैं अगर आपने रिलेशनशिप बना लिया। और अगर आप जानना चाहते हैं कि प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए कौन सा दिन सही होता है, दिन का समय सही होता है, रात का समय, समय सही समय होता है, तो ऊपर दिए गए वीडियो पे क्लिक करें। और प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए सबसे बेस्ट पोजीशन कौन सी है, ऊपर दिए हुए लिंक पे क्लिक करें। साथ में किस करवट पर सोने से जल्दी प्रेगनेंसी होती है, अगर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो पर ज़रूर देखिए, मैं आपको वही मिलूंगी। आपको कोई भी समस्या या फिर कोई भी उलझन हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए। आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।